अर्पित की। तो ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, तो आप ये तस्वीरें देख सकते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां पर पहुंचे और बेंगलुरु के विधान सौध में संत कवि श्री कनकदास और महर्षि वाल्मीकि की प्रतिमाओं पर उन्होंने पुष्पांजलि अर्पित की।
ಈಗ ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿಯವರು ನೇರವಾಗಿ ವಿಧಾನಸೌಧದ ಹಿಂಭಾಗದಲ್ಲಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಶಾಸಕರ ಭವನದ ಆವರಣದಲ್ಲಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಇದಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ.
काफी महत्वपूर्ण ये पूरा दौरा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का। दक्षिण भारत के वो दौरे पर हैं और सुबह जब वो बेंगलुरु पहुंचे तो वहां पर महर्षि वाल्मीकि की प्रतिमा पर उन्होंने पुष्पांजलि अर्पित की।
ಇಲ್ಲಿ ಕನಕದಾಸರ ಅವರು ತಂಬೂರಿಯನ್ನು ಹಿಡಿದು ನಿಂತಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಭವ್ಯವಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಒಂದು ಮೂರ್ತಿಗೆ ಮಾಲಾರ್ಪಣೆ ಆಗಿದೆ.
ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं।
ಅಲ್ಲಿ ಪುಷ್ಪ ನಮನವನ್ನು ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿಯವರು ಈಗ ಸಲ್ಲಿಸ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ.
और प्रधानमंत्री का ये दौरा काफी महत्वपूर्ण है विकास के लिहाज से और वहां पर जिस तरह की स्थितियां हैं उनसे और उनको और ज्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने के लिए, आने वाले समय के लिए भारत को और ज्यादा मजबूत करने के लिए, तो ऐसे में ये दौरा काफी महत्वपूर्ण है।
ನೀವು ನೇರ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ವೀಕ್ಷ ವೀಕ್ಷಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೀರಿ. ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಆ, ಪುಷ್ಪ ನಮನವನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಆ, ಜಗದ್ಗುರು ನಿರಂಜನಾನಂದ ಪುರಿ ಮಹಾಸ್ವಾಮೀಜಿಗಳು ಕೂಡ ಅಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ. ಹಾಗೆ ಮುಖ್ಯಮಂತ್ರಿ ಬಸವರಾಜ ಬೊಮ್ಮಾಯಿ ಅವರಿದ್ದಾರೆ.
और इस दौरे को लेकर जो तमाम तैयारियां हैं उसे भी लगातार हम आपको रूबरू करवा रहे हैं।
ಸೊ ಇನ್ನೂ ಅನೇಕ ಗಣ್ಯರು ಅಲ್ಲಿ ಉಪಸ್ಥಿತರಿರ್ತಾರೆ. ಈಗ ನೀವು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ನೇರ ವೀಕ್ಷಣೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀರಿ.
जब वो पहुंचे तो उन्होंने यहाँ पर पुष्पांजलि अर्पित की, याद किया उनके विचारों को और साफ तौर पर अब आगे भी उनके तमाम जो कार्यक्रम हैं वो प्रायोजित हैं और उसी में ये भी एक यहाँ पर उनको जाना था। और उसके बाद जब वो यहाँ पर पहुंचे तो संत कवि श्री कनकदास और महर्षि वाल्मीकि की प्रतिमाओं पर उन्होंने पुष्पांजलि अर्पित की, जिसकी हम तस्वीरें आपको लगातार दिखा रहे हैं। तो प्रधानमंत्री का ये दौरा काफी महत्वपूर्ण, दक्षिण भारत का ये दौरा और इस दौरे को लेकर तमाम तैयारियां भी हैं। जो एडवांस्ड टेक्नोलॉजीज हैं उसको और कैसे विकसित किया जाए उसको लेकर प्रधानमंत्री लगातार अपने नेतृत्व में लगातार वहां पर काम हो रहा था और उसी पर आज तमाम कार्यक्रम यहां पर होने वाले हैं। डेवलपमेंट की अगर हम बात करें, हाईटेक टेक्नोलॉजीज की बात करें, ट्रांसफॉर्मेशन की बात करें, नए दौर की बात करें, तो नए दौर में कदम से कदम मिलाने के लिए लगातार जो अग्रसर होकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ पर अपने नेतृत्व में तमाम उनके नेतृत्व में ये काम हो रहे हैं और उन्हीं कामों की बानगी है कि जब प्रधानमंत्री दक्षिण भारत के दौरे पर पहुंचे तो तमाम तैयारियां वहां पहले से की गई हैं और उन्हीं तैयारियों को लेकर ये तस्वीरें भी लगातार आ रही हैं। और सबसे पहले उन्होंने शुरुआत यहीं से की और उन्होंने विधानसौध में संत कवि श्री कनकदास और महर्षि वाल्मीकि की प्रतिमाओं पर पुष्पांजलि अर्पित की और ये तस्वीरें आप देखिए। हाँ, तो महर्षि वाल्मीकि की तस्वीर पर अब उन्होंने पुष्पांजलि अर्पित की। इससे पहले हमने आपको दिखाया था संत कवि श्री कनकदास जी की प्रतिमा पर उन्होंने वहां पर पुष्पांजलि अर्पित की थी और उसके बाद ये तस्वीरें, तो दोनों तस्वीरें काफी महत्वपूर्ण हो जाती हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब यहां पर पहुंचे तो इन्होंने यहां पर पुष्पांजलि अर्पित की, श्रद्धा सुमन अपने अर्पित किए। तो काफी महत्वपूर्ण ये पूरा दौरा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का, दौरे को लेकर तमाम तैयारियां और इसी से जुड़ी हुई ये लगातार तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं कि तैयारियां किस तरह से हैं। भव्य तैयारियां यहां पर की गई हैं दक्षिण भारत में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ये दौरा है, क्योंकि चार राज्यों का दौरा है और ऐसे में प्रधानमंत्री आज बेंगलुरु में हैं और बेंगलुरु में ही वो विधानसौध में पहले उन्होंने संत कवि श्री कनकदास जी की प्रतिमा पर जाकर वहां पर पुष्पांजलि और उसके बाद अब महर्षि वाल्मीकि की प्रतिमा पर वहां पर ये पुष्पांजलि अर्पित कर रहे हैं, जिसकी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं।
तो ये तस्वीरें लगातार हम आपको दिखा रहे हैं, तस्वीरें आप देख सकते हैं। काफी महत्वपूर्ण ये पूरा दौरा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का, दौरे को लेकर तमाम तैयारियां।